ओम शन्ति, आज की तारीख है सत्रा दो पंदरा, और आज कौन सा दिन है? आज है हम सर्व आत्माओं के अत्ती प्यारे पिता, परम पिता, परमात्मा, जोतिर बिंदु शिव बाबा की जन्म जयन्ती, अर्थात शिवरात्री, जो हम खूब धाम दोम से आज मना रहे हैं, आज हम शिव बाबा का जन्डा भी लहराएंगे, और आज हम भेर सारी आत्माओं को अपने प्यारे प्यारे मिठे मिठे शिव बाबा का संदेश भी देंगे, और सभी को ये खुश खबरी भी सुनाएंगे, कि हम सभी के दुख हरता, सुख करता, पिता परमात्मा, सदातल्यान कारी शिव बाबा, सृष्टी पर आये हैं, जिनको हम दुख और अश्यान्ती से फुकारते आये, और वो शिव बाबा अब फिर से इस पुरानी दुनिया को मिठा कर नई सत्यूगी दुनिया की स्थापना कर रहे हैं, तो हमें नई दुनिया का सुख, शान्ती और पवित्रता का वर्षा शिव बाबा दे रहे हैं, तो हम आकर के परम पिता परमात्मा का परिचाज देंगे सभी को, ताकि पिता परमात्मा शिव बाबा जो है और जैसा है रैसा उनको सभी पहचाने और पहचान कर आकर के और पिता परमात्मा शिव बाबा ने जो राजयोग का ज्यान दिया है, राजयोग की जो पढ़ाई पढ़ाई है, राजयोग जो सिखाया है, वो सभी आकर के पढ़े, सीखे, और राजयोग के द्वारा अनेक शक्तियों को प्राप्त करके, अपने अंदर विशय, विकार या अवगुन की जो दुरगंद है, उसको मिटाएं, अपने अवगुनो को खतम करें, विशय विकारों से स्वयम को मुक्त करके, मुक्ती, जीवन, मुक्ती दाता, शिव पिता परमात्मा से ये वर्षा प्राप्त करें, तो आईए सुनते हैं आज की ज्ञान मुरली, और आज की ज्ञान मुरली का सिर्शक है, मीठे बच्चे, बाप जो है और जै इसा है, उसे यथार्थ रीती जानकर याद करना यही मुख्य बात है, मनुष्यों को यह बात बहुत युक्ती से समझानी है, प्रश्न है आज का, सारे युनिवर्ष के लिए कौन सी पढ़ाई है, जो यहां ही तुम पढ़ते हो, उत्तर है, सारे युनिवर्ष के लिए यही पढ़ाई है, कि तुम सब आत्मा हो, आत्मा समझ कर बाप को याद करो, तो पावन बन जाएंगे सारे युनिवर्ष का जो बाप है, वो एक ही बार आते हैं, सब को पावन बनाने, वही रचता और रचना की नौलिज देते हैं, इसलिए वास्ताव में ये एक ही युनिवर्षिटी है, ये बात बच्चों को स्पष्ट करके समझानी हैं, मुर्ली की शुरुवात, ओम श्यन्ति, शिव भगवान वाच, अब यह तो रूहानी बच्चे समझते हैं, कि भगवान कौन है, भारत में कोई भी यथार्थ रिती से जानते नहीं, कहते भी हैं, अर्थात बाप स्वयम कहते भी हैं, मैं जो हूं, जैसा हूं, मुझे यथार्थ रिती कोई जानते नहीं, तुम्हारे में भी नंबरवार हैं, नंबरवार पुर्शार्थ अनुसार जानते हैं, भले यहां रहते हैं, परन्तु यथार्थ रिती से नहीं जानते, यथार्थ रिती जानकर और बाप को याद करना ये बड़ी मुश्किल आता हैं, भले बच्चे कहते हैं कि बहुत सहज हैं, परन्तु मैं जो हूं, मुझे निरंतर बाप को याद करना हैं, और बुद्धी में ये युक्ती रहती हैं, मैं आत्मा बहुत छोटा हूं, और हमारा बाबा भी बिंदी छोटा है, आधा कल्प तो भगवान का कोई नाम भी नहीं लेते हैं, दुख में ही सभी याद करते हैं, हे भगवान, अब भगवान कौन है, यह तो कोई भी मनुष्य समझते नहीं, अब मनुष्यों को कैसे समझाएं, इस पर विचार सागर मन्थन करना चाहिए, नाम भी लिखा हुआ है, प्रजा पिता ब्रह्मा कुमारी इश्वरिय विश्व विद्याले, इससे भी वो नहीं समझते हैं, कि यह रूहानी बेहद के बाप का इश्वरिय विश्व विद्याले है, अब क्या नाम रखें, जो मनुष्य जट समझ जाएं, मिठे मिठे बाप दादा को अपने बच्चों पर बड़ा रहम पड़ रहा है, और बहुत प्यार आ रहा है, तो बाबा कहते हैं, क्या करें, जो जल्दी बच्चों को ये बात समझ में आ जाएं, कि ये विश्व विद्याले रूहानी बेहद के बाप का है, तो बाबा कहते हैं, कैसे मनुष्यों को समझाएं, कि ये युनिवर्शिटी है, युनिवर्श से युनिवर्शिटी अक्षर निकला है, युनिवर्श अर्थात, सारा वर्ल्ड, उसका नाम रखा है युनिवर्शिटी, यानि सारे विश्व की सर्व आत्माउं के लिए पढ़ाई का यह स्थान जिसमें सब मनुश्य पढ़ सकते हैं युनिवर्स के पढ़ने के लिए युनिवर्सिटी है अब वास्तव में युनिवर्स के लिए तो एक ही बाप आते हैं और उनकी ये एक ही युनिवर्सिटी है, एम अबजेक्ट भी एक हैं और बाप ही आकर सारे युनिवर्स को पावन बनाते हैं, योग सिखाते हैं, सारे विश्व को पतीत पावन बाप आकर के पावन बनाते है और राज योग शिखाते हैं, अब ये तो सब धर्म वालों के लिए हैं, कहते हैं अपने को आत्मा समझो, सारे युनिवर्स का बाप है, इन कॉर्पोरियल गौड फादर, मिराकार पिता परमात्मा, तो क्यों नहीं इसका नाम स्प्रिचियल युनिवर्सिटी और स्प्रिचियल इन कॉर्पोरियल गौड फादर रखें, ख्याल किया जाता है न, देखो बाबा को कितना अंदर में बार बार बच्चों के लिए आ रहा है, कि कितना सहज कर बताएं, जो बच्चे यहां आवे, पढ़े, पढ़ाई करके और उंच पद पावे, तो बाबा कहते हैं मनुष्य ऐसे हैं, जो सारे वर्ल्ड में बाप को एक भी नहीं जानते हैं, रचता को न जाने, तो रचना को भी न जाने, रचता के द्वारा ही तो रचना को जाना जा सकता है, बाप बच्चों को सब और कोई भी ये बातें जानते नहीं, रिशी मुनी भी नेती नेती करके गए, अर्थात नहीं जानते हैं, ऐसा कहके गए, तो बाप कहते हैं, तुमको पहले ये रचता और रचना की नौलेज नहीं थी, थी क्या हमारे पास नौलेज ये नहीं थी, तो अभी रचता ने तो बाप कैते हैं, मुझे सब पुकारते हैं कि आकर हम को सुख शांती दो, क्योंकि अभी दुख और अशांती है, उनका नाम ही है दुख हरथा, शुख करता, तो वो कौन है? भगवान वो कैसे दुख हर कर सुख देते हैं ये कोई नहीं जानते हैं तो ऐसा क्लियर कर लीखे जो मनुष्य समझे कि निराकार गौड फादर ही ये नौलिज देते हैं ऐसे ऐसे विचार सागर मन्थन करना चाहिए तो बाप समझाते हैं कि मनुष्य सभी हैं पत्थर बुद्धी अभी तुमको पारस बुद्धी बना रहे हैं कौन बना रहा है हमें पारस बुद्धी स्वयम भगवान हमें पारस बुद्धी बना रहे हैं वास्तव में पारस बुद्धी उने कहेंगे, जो कम से कम, पचास से अधिक मार्क्स ले, फेल होने वाले पारस बुद्धी नहीं, राम ने भी कम मार्क्स लिये, तब तो क्षत्रिय दिखाया है, यह भी कोई समझते नहीं कि राम को बान क्यों दिखाये है, श्री कृष्ण को स्वदर्शन चक्र दिखाया है, कि उसने सब को मारा, और राम को बान दिखाये हैं, एक खास मैगेजिन निकलती है, जिसमें दिखाया है, कि श्री कृष्ण कैसे स्वदर्शन चक्र से अकासुर बकासुर आजी को मारते हैं, अब दोनों को हिंसक बना दिया कौन दोजन, श्री कृष्ण और श्री राम, दोनों को हिंसक बना दिया है, और फिर डबल हिंसक बना दिया है, कहते हैं उन्हों को भी बच्चे पैदा हुए न, अरे वतुर है निर्वीकारी देवी देवता, वहां रावन राज्य है ही नहीं, इस समय रावन संप्रदाय कहा अभी तुम समझाते हो, हम योग बल से विश्व की बादशाही लेते हैं, तो क्या योग बल से बच्चे नहीं हो सकते, कि वह है ही निर्वीकारी दुनिया, कौन सी, जो नई दुनिया, परंपिता परमात्मा वर्तमान स्थापन कर रहे हैं, वह है सत्यूगी दुनिया, तो बाबा कहते हैं कि वो है यी निर्विकारी दुनिया, अभी तुम शुद्र से ब्रामन बने हो, यह ऐसा अच्छी रिती से समझाना है, जो मनुष्य समझे कि इनके पास पूरा ज्यान है, थोड़ा भी इस बात को समझेंगे, तो समझा जाएगा कि यह ब्रामन कुल का है, कोई के लिए तो जट समझ जाएगे, यह ब्रामन कुल का है या नहीं, आते तो अनिक प्रकार के हैं न, तो तुम Spiritual University of Spiritual Incorporal Godfather लिख करके तो देखो क्या होता है, बाबा कहते है, ट्राय तो करो ऐसा लिखने की, विचार सागर मन्थन कर अक्षर मिलाने होते हैं, इसमें बड़ी युक्ती चाहिए लिखने की, जो मनुष्य समझे कि यह Knowledge Godfather समझाते हैं, अथ्वा राज योग सिखलाते हैं, अक्षर भी कॉमन हैं, जीवन मुक्ती, दीट शावरेंटी in second, तो ऐसे ऐसे अक्षर हों, जो मनुष्यों की बुद्धी में बैठे, ब्रह्मा द्वारा विश्नुपूरी की स्थापना होती है, अब मनमना भव का अर्थ है, बाप और वर्से को याद करो, तुम हो ब्रह्मा मुखवा उंशावली, ब्रामन कुल भूशन स्वदर्षन चक्रधारी, अब बहतो स्वदर्षन चक्रविश्नु को दिखाते हैं, कृष्न को भी चार भूजाएं दिखाते हैं, अब उनको चार भूजाएं हो कैसे सकती, बाप कितना अच्छी रिती समझाते हैं, बच्चों को बड़ा विशाल बुद्धी, पारस बु ये है पत्थरों की दुनिया, तुमको ये नौलेज मिलती है मनुष्य से देवता बनने की, तुम अपना राज्य श्री मत से फिर से स्थापन कर रहे हो, बाबा हमको युक्ति बतलाते हैं कि राजा महाराजा कैसे बनते हो, तुमारी बुद्धी में ये ज्ञान भर जाता है औरों को समझाने के लिए, गोले पर समझाना भी बड़ा सहज है, गोले पर माना सृष्टी रुपी चक्र पर, इस समय बाबा कहते हैं, जन संख्या देखो कितनी हैं, सत्युग में कितने थोड़े होते हैं, अभी संगम है, ब्रामन तो ठोड़े होंगे न, ब्रामनों का युग भी छोटा है, क्योंकि संगम युग बहुत छोटा युग हैं, ब्रामनों के बाद हैं देवताइं, फिर वो वृद्धी को पाते हैं, तो ये जैसे बाजोली होती है, ऐसे बाजोली है, तो सीड़ी के चित्र के साथ, विराट रूप भी होगा तो समझाने में क्लियर होगा, बाबा अलग-अलग धंग से क्या करे जो बच्चों को समझ में आवे, तो अभी बाबा कहते हैं सीडी के चात विराट रूप का भी चित्र होगा तो समझाने में क्लियर होगा, उनको सहज बुद्धी में बैठेगा अब जो तुमारे कुलके होंगे उनकी बुद्धी में रचता और रचना की नौलेज सहज ही बैठ जाएगी उनकी शकल से भी मालूम पड़ जाता है कि ये हमारे कुलका है या नहीं बाबा कहते है परक्षक्ती से हम ये भी परक्षक्ते हैं कि ये हमारे कुलका है या नहीं अगर नहीं होगा तो उसका लक्षन क्या दिखाई पड़ेगा तो बाबा कहते हैं वो तवाई की तरह सुनेगा माना सुनते हुए भी नहीं सुनेगा और ऐसे सुनेगा जैसे उसको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है समझू होगा वो तो ध्यान से सुनेगा तो बाबा कहते हैं एक बार किसको पूरा तीर लगा तो फिर आते ही रहेंगे कोई प्रशन पूछेंगे और कोई अच्छा फूल होगा तो रोज आप ही आकर पूरा समझ कर चला जाएगा चित्रों से तो कोई भी समझ सकते हैं कि ये बरोबर देवी देवता धर्म की स्थापना स्वयम बाप कर रहे हैं कोई न पूछते भी आप ही समझते रहेंगे कोई प्रशन पूछेंगे और समझेंगे परन्तु बाबा कहते है कोई प्रशन न भी पूछे आप ही समझते रहेंगे कोई तो बहुत पूछते रहेंगे और समझेंगे कुछ भी नहीं हमारा भी टाइम वेस्ट करेंगे फिर उनको समझाना होता है अंगामा तो करना नहीं है फिर कहेंगे इश्वर तुमारी रक्षा भी नहीं करते हैं, अब वो रक्षा क्या करते हैं, सो तो तुम जानते हो, कर्मों का हिसाब किताब तो अपना चुक्तु करना है, ऐसे बहुत हैं, तबियत खराब होती है, तो कहते हैं, ए प्रभू रक्षा करो, बाब कहते हैं, हम तो आते हैं पतीत को पावन बनाने, वो धंदा तुम भी सीखो, बाबा तो पांच विकारों पर जीत पहनाते हैं, तो और ही जोर से वो सामना करेंगे, जो नहीं समझेंगे, और प्रशन पर प्रशन करेंगे, बाबा कहते है वो और ही जोर से सामना करेंगे विकार का तुफान भी बहुत जोर से आता है बाप तो कहते हैं बाप का बनने से ये सब बीमारियां उथल खाएंगी तुफान जोर से आएंगे पूरी बॉक्शिंग है हाँ पूरा हमारी बॉक्सिंग किसके साथ है? माया रावन के साथ, अच्छे-अच्छे पहलवानों को भी खरा लेते हैं, कहते हैं, न चाहते भी कुद्रिष्टी हो जाती है, तो रजिश्टर खराब हो जाएगा, अगर कुद्रिष्टी रखी, तो बाबा कहते हैं, रजिश अची अची बाते सिखलाते और फिर भी यदि कोई कुद्रिष्टी करते हैं, तो बाबा कहते हैं, ऐसों से तो बाती नहीं करनी चाहिए, बाबा सभी सेंटर्स के बच्चों को समझा रहे हैं, कि कुद्रिष्टी वाले बहुत धेर हैं, नाम लेने से और ही ट्रेटर बन आए हैं, कि सभी सेंटर्स पर ऐसे खुद्रिष्टी रखने वाले बच्चे बहुत हैं, और बाबा कहते हैं अगर बाबा नाम ले वे, तो वो बिगड़ पड़ेंगे और दिस्सर्विश करने वाले ट्रेटर बन जाएंगे, तो बाबा आगे कहते हैं, कि अपनी सत्या ना कु कर्म, कु द्रिष्टी और कु वचन निकल पड़ते हैं, कु चलन हो पड़ती हैं, इसलिए बहुत बहुत सावधान रहना हैं, हाँ तो यहां हम सभी बच्चे अपना अपना चाट चेक करेंगे, अपने दिल दरपण में हम देखेंगे, कि हम कहीं कु कर्म तो नहीं करते, कु द्रिष्टी तो नहीं, कु वचन तो नहीं बोलते, या फिर हमारी चलन, कु चलन तो नहीं, तो इसलिए स्वयम को सावधान हो करके, हर कर्म को करना हैं, आगे मिठे मिठे बापदादा कहते हैं, कि तुम बच्चे, जब प्रदर्शनी आदी करते हो, तो ऐसी युक्ती रचो, जो कोई भी सहज समझ सके, ये गीता ग्यान सेम बाप पढ़ा रहे हैं, इसमें कोई शास्तरादी की तो बाती ही नहीं है, ये तो पढ़ाई है, किताब गीता तो यहां है नहीं, बाप पढ़ाते हैं सन्मुख, किताब थोड़े हाथ में उठाते हैं, फिर ये गीता नाम कहां से आया? ये सब धर्म शास्त्र बनते ही बाद में है कितने अनेक मठ और पंथ है सब के अपने-पने शास्त्र है, ताल, डाल जो भी है, छोटे-छोटे मठ पंथ, उनके भी शास्त्र आदि अपने-पने है, तो वो हो गये सभी बाल बच्चे, उनसे तो मुक्ति मिलना सके, सर्व शास्त्रमई शिरोमणी गीता गाई हुई है, और गीता का भी ज्ञान सुनाने वाले तो होंगे न, तो ये नौलेज बाप ही आकर के देते हैं, कोई भी शास्त्र आदी हाथ में थोड़े ये बाबा के, अब ब बाबा जब ये ज्ञान देते हैं, तो कोई शास्त्र हाथ में रखकर, या शास्त्र को याद रखकर, मुक्पाठ सुनाते नहीं हैं, बाबा कहते हैं, मैं भी शास्त्र नहीं पढ़ा हूँ, तुमको भी नहीं पढ़ाते हैं, वो सीखते हैं और सीखलाते हैं, यहां मुक्य यह है ही चार धर्मों के चार धर्म शास्त्र, यहां शास्त्रों की कोई बात नहीं, बाप है ही नौलिजफुल, बाप कहते हैं कि हम तुमको सभी वेदों शास्त्रों का सार बतलाते हैं, मुख्य चार धर्म और चार धर्म शास्त्रव प्रामन धर्म का कोई किताब है क्या कितनी समझने की बाते हैं ये सब बाप बैठ डीटेल में समझाते हैं मनुष्य सब पत्थर बुद्धी हैं तब तो इतने कंगाल बने हैं देवताइं थे तो गोल्डन एज में थे वहाँ सोने के महल बनते थे सोने की खानिया थी अभी तो सच्चा सोना भी है नहीं सारी कहानी भारत पर ही है तुम देवी देवता पारस बुद्धी थे विश्व पर तुम राज्य करते थे अभी ये तुमें सिमर्ती आई है कि हम स्वर्ग के मालिक थे फिर नर्त के हम मालिक बने है अब फिर पारस बुद्धी बन रहे है ये ग्यान तुम बच्चों की बुद्धी में है जो फिर औरों को तुम समझाते हो रामा अनुसार पार्ट चलता रहता है जो time pass होता है, so accurate फिर भी पुर्शार्थ तो कराएगा न, जिन बच्चों को नशा है, कि स्वयम भगवान हमको heaven का मालिक बनाने के लिए पुर्शार्थ कराते हैं, तो उनकी शकल बड़ी first class खुश नुमा रहते हैं, बाप आते भी हैं बच्चों को पुर्शार्थ कराने और प्रालब्ध के लिए, अब ये भी तुम जानते हो, कि दुनिया में थोड़े जानते हैं कोई, बाबा कहते ये भी बाते तुम जानते हो, दुनिया में कोई नहीं जानते, हेवन का मालिक बनाने भगवान पुर्शार्थ कराते हैं, तो कितनी खुशी होनी चाहिए, शकल बड़ी first class, खुशनुमा होनी चाहिए, बाबा कहते हैं चेहरा बड़ा हर्शित मुखो होना चाहिए, बाप की याद से तुम सदैव हर्शित रहेंगे, बाप को भूलने से ही मुर्जाईस आती है, बाबा को भूल जाते हैं तो उदासी आती है, बाप और वर्षे को याद करने से खुशनुमा हो जाते हैं, हर एक की सर्विश से समझा जाता है कि ये खुशनुमा है या नहीं, और कितना प्रतिशत ये खुशनुमा रहते हैं, बाप को बच्चों की खुश्वु तो आती है न, सपूत बच्चों से खुश्वु आती है और कपूत बच्चों से बदवु आती है, बगीचे में खु उठाने के लिए दिल होगी, अगर हम बगीचे में जाएं, तो जो मुर्जाया हुआ फूल होगा, उसको हम कभी तोड के अपना नहीं बनाएंगे, लेकिन जो खिला हुआ, सुगंध वाला फूल होगा, तो उस सुगंधित पुष्प को हम तुरंत तोडते और उनको उठाने की दिल होती है, अक को कौन उठाएंगे, बाप को यठात रीती याद करने से ही, बाबा कहते हैं, की विकर्म विनाश होंगे, तो हमें फूल बनना है ऐसा, जो किसी को भी उठाने की दिल करे, अक का फूल नहीं बनना है, बाबा कहते हैं, हमें अक जैसा माना, दुख देने वाले कांटे नहीं बनना है, अच्छा, तो मिठे मिठे, सिकिलदे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों का रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते, नमस्ते, धारना के लिए मुखे सार की दो बाते, नमबर एक है, माया की बॉक्शिंग में हारना नहीं है, ध्यान रहे, कभी मुख से कुवचन निकले, कुद्रिष्टी, कुचलन, कुकर्म न हो जाए, नमबर दो है, फर्स्ट क्लास खुश्मुदार फूल बनना है, नशा रहे, कि स्वयम भगवान हमको पड़ाते हैं, बाप की याद में रहकर, सदैव हर्शित रहना है, कभी मुर्जाना नहीं है, अब सुनेंगे सत्गुरु बाबा से वर्दान, तो वर्दान है आज का, ड्रामा की नौलेज से, अचल स्थिती बनाने वाले, प्रकर्ती वा माया जीत भव, प्रकर्ती वा माया की द्वारा, कैसा भी पेपर आए, लेकिन जरा भी हल चल न हो, ये क्या, ये क्यों, ये क्व केस्चन भी उठा, जरा भी कोई समस्या वार करने वाली बन गई, तो बाबा कहते हैं, कि फेल हो जाएंगे, इसलिए कुछ भी हो, लेकिन अंदर से ये आवाज निकले, कि वा मीठा ड्रामा, वा, हाय, ये क्या हुआ, ये संकल्प भी ना आए, ऐसी स्थिती हो, जो कोई सं अंकल्प में भी हल चल न हो, सदा अचल, अडोल स्थिती रहे, तब प्रकर्ती जीत वा माया जीत का वर्दान प्राप्त होगा, स्लोगन है आज का, खुश खबरी सुना कर, खुशी दिलाना, यही सब से स्रेष्ट कर्तव्य है, तो कौनसी खुश खबरी सब को सुनानी है, कि स्वयम भगवान आये हैं, और स्वयम भगवान हमें पढ़ाते हैं, और ये युनिवर्सिती स्वयम भगवान ने ही स्थापन की है, खोली है, तो सभी आकर के विश्व का मालिक बने, भगवान विश्व का मालिक बना रहे है, तो ये खुश कबरी सुना कर, खुशी दिल यही सबसे स्रेश्ट करतव्य है, अच्छा, ओम, शान्ती.